नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरुण प्रभुदेसाई, आप देख रहे हैं Trakin Tech. और OnePlus 5 का लांच इवेंट कल था, हमने विजिट किया, आपने वो वीडियोस भी देखे, बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया, धन्यवाद। मैं बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद देता हूँ हमारे सब व्यूअर्स को, क्योंकि बहुत सारे लोग इतने सारे कमेंट्स, इतने सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं और OnePlus 5 के बारे में ये वीडियो जो है वो सभी क्वेश्चंस आंसर करने की मैं कोशिश करूँगा। लांच इवेंट में हमें कम से कम छः या सात जन ऐसे मिले जो Trakin Tech के बहुत आर्डेंट फॉलोअर्स हैं। वो मेरे पास आए, मेरे साथ फ़ोटो खींचा, मेरे साथ बात किया, मुझे इतना अच्छा लगा। आप सही में ये जब कोई फैंस या व्यूअर्स जब आते हैं, आपसे बात करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। ऐसे लोग आते हैं, मिलते हैं, हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए बनाते रहेंगे, इससे भी अच्छे बनाएंगे, so that we can answer all your questions. और अब आज के वीडियो में हम क्या बताएंगे, सबसे पहले मैं ऑब्वियसली फीचर्स बताऊंगा, मेरे जो इंप्रेशंस है उसके बारे में बताऊंगा, आपको ये भी बताऊंगा पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स क्या है, ऑल्टरनेटिव के पास आपने देखना चाहिए या नहीं। बहुत सारे लोगों ने हमें पूछा कि ऑल्टरनेटिव्स क्या है, अगर OnePlus 5 नहीं लेना है तो ऑल्टरनेटिव्स क्या है। डिसएडवांटेजेस वो नेगेटिव्स हैं इस फ़ोन में। मैं खुद एक OnePlus का फ़ैन हूँ, बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मेरे पास सब फ़ोन्स जैसे आपको मालूम है सब मैंने यूज़ किए हुए हैं फ़ोन्स, लेकिन OnePlus 5 के प्राइस के बारे में भी मैं बोलूँगा आपको कि मेरे को क्या लगता है इसके बारे में, और फाइनली मेरा खुद का ओपिनियन मैं आपको दूंगा। शायद ये वीडियो आपके सब आंसर्स, सब क्वेश्चंस आपके आंसर्स आंसर करने की कोशिश करूंगा। अगर रहते हैं तो ज़रूर कमेंट्स में पूछिए, मैं आपको उधर भी आंसर्स करूंगा। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजिएगा, आपको तुरंत नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। तो OnePlus 5 जब मैंने कल पहली बार हाथ में लिया, आ, मैंने जैसे पहले फर्स्ट इंप्रेशंस के वीडियो में बोला था आपको, लाइट वेट, बहुत लाइट वेट है, लेकिन लाइट वेट है लेकिन बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है उसकी। मेटल बैक है, कर्व्ड एजेस बहुत अच्छे हैं, उसके जो जॉइंट्स हैं वो भी एकदम फाइन है। मेरे हिसाब से तो मुझे बहुत अच्छा लगा उसका बिल्ड क्वालिटी। स्क्रीन भी अच्छी है, लेकिन डस्ट प्रूफ नहीं है वो फ़ोन, वाटर प्रूफ नहीं है वो फ़ोन, क्योंकि उन्होंने 3.5 mm जैक दिया है उसमें, और 3.5 mm जैक जब आता है तो वाटर प्रूफ करना बहुत मुश्किल होता है, तो वो एक डाउन साइड है उसका। बिल्ड में मैंने आपको वापस बोला कि राइट हैंड साइड में सिम ट्रे है, उसके बाद में ऑन ऑफ का जो बटन है वो है, लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर आपको अगर साइलेंट करना है फ़ोन, जो OnePlus का फेमस मोड्स है, थ्री मोड्स है वो है, and then on the left hand side below at the centre you have the volume rocker. नीचे ग्रिल जो है वो स्पीकर का होल्स है उसके अंदर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसमें भी एक नेगेटिव है। मैंने म्यूज़िक प्ले किया लेकिन म्यूज़िक थोड़ा लो वॉल्यूम था, वॉल्यूम ज़्यादा बड़ा नहीं है, स्टीरियो स्पीकर्स नहीं है। For a flagship phone to not have the speak stereo speakers is a really bad thing. These are mono speakers as much as I could say. मैंने जो आवाज़ सुना ऑडियो लाउड नहीं है, तो आप अगर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं या फ़ोन पे स्पीकर पे डाल के फ़ोन पे बात करते हैं तो शायद आपको उसमें परेशानी आ जाएगी। यू एस बी सी का पोर्ट है, जैसे वन प्लस टू में था, वन प्लस थ्री में है और या थ्री टी में है, सब में वही है, तो वही ट्रेडिशन जारी रखी है आगे। जो वेरिएंट्स हैं वो तो आपको मालूम है, पहले कलर्स बोलता हूँ, कलर मिडनाइट ब्लैक और स्लेट ग्रे। ये मुझे आप लोगों ने सवाल पूछा कि क्या कौन सा कलर अच्छा दिखता है, मैं बोलूँ आपको दोनों भी अच्छे दिखते हैं, लेकिन पर्सनली मुझे ग्रे अच्छा लगा, थोड़ा अलग है। ब्लैक भी अच्छा दिखता है बहुत, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ये पर्सनल चॉइस है। तो अगर आप खरीदेंगे तो पहले देख लीजिए, अगर किसी के किसी ने लिया है ब्लैक या ग्रे तो वो देख लीजिए आप, फिर आप डिसीजन बनाइए। जल्दी मत कीजिए बाय करने का, अगर एक दो तीन हफ्ते चले गए कोई डिफरेंस नहीं पड़ता है, आप वो फ़ोन दो तीन साल तक इस्तेमाल करने वाले हैं। तो अगर आपको जो भी कलर दोनों आप देखिए फिजिकली, उसके बाद में डिसाइड कीजिए। कल जब मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रहा था तो ऑपरेशंस वर रियली स्मूथ। वो six G B eight G B RAM जो है वो डेफिनेटली डिफरेंस पड़ता है। कितना भी आप मल्टीटास्किंग करो, मुझे नहीं लगता OnePlus 5 में कुछ प्रॉब्लम आएगा, किधर भी लैग आएगा। तो वो एक बहुत बड़ी बात है। आप कोई भी कितना भी हैवी गेम्स खेलो, हमने अभी तक बेंचमार्क टेस्ट नहीं किए हैं, जैसे मैंने बोला मेरे पास रिव्यू यूनिट नहीं है तो बेंचमार्क टेस्ट जो है वो किए नहीं है, लेकिन जितना मैंने यूज़ किया, मैं पाँच छः एप्लीकेशंस ओपन किया, फास्ट स्वाइप्स किया, लेकिन हर जगह पे बहुत बटरी स्मूथ उसका इंटरफेस था, बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म किया। तो उसमें मैं उनको टेन आउट ऑफ टेन दूंगा, क्योंकि six G B RAM, sixty four G B storage, eight G B RAM, मेरे पास जो था वो एट जी बी और वन ट्वेंटी एट जी बी का था, तो बहुत ही अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहा था। दूसरी बात, वन ट्वेंटी एट जी बी में से hundred and five G B आपको मिलता है, मतलब about twenty three G B O S और बाकी सब जो इंस्टॉल्स होते हैं ऑक्सीजन ओ एस वो ले लेता है। तो आपको इफेक्टिवली हंड्रेड एंड वन जी बी का स्पेस मिलता है वन ट्वेंटी एट जी बी पर, और अबाउट फिफ्टी जी बी मिलता है सिक्सटी फोर जी बी पर। तो that is that is what the net storage space you will get. आप लोगों ने मुझे पूछा ओपिनियन क्या है OnePlus 5 का। uh, मेरा opinion OnePlus 5 launch होने से पहले मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, क्योंकि अभी तक तो सब ओन किए हुए हैं। I wanted OnePlus 5 also, but after I got OnePlus 5 in hand मेरा एंथुजियाज्म थोड़ा कम हो गया है। रीज़न उसका ये है कि कुछ कुछ चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगी उस फ़ोन में। कौन सी चीज़ें? एक तो मैंने बोला आपको audio, audio is okay, okay ish, और मुझे ऑडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पीकर्स मैं बहुत, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ, तो वो एक इंपॉर्टेंट बात है।
That was a negative for me. Secondly, rainy season है, अभी चालू हो गया है, मानसून बहुत ज़ोरदार आने वाला है और अभी मैं अगर फ़ोन ख़रीदूँगा और सोचिए उसमें पानी भी नहीं चला गया और ख़राब हो गया तो, तो वो एक है डस्ट प्रूफ फ्लैगशिप लेवल का फ़ोन है। इतना you know they work, work nearly three years on this phone, और अगर आप डस्ट प्रूफ और वाटर प्रूफ नहीं कर सकते हो तो दैट इज़ रियली बैड। तीसरी बात मुझे जो अच्छी नहीं लगी और बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स में कहा है, वो आईफोन सेवन प्लस का बहुत ज़्यादा कॉपी दिखता है। I think OnePlus five should have, OnePlus should have ensured that they had some distinctive design, अच्छा डिज़ाइन होना चाहिए था। Unfortunately OnePlus 5 looks extremely similar to iPhone 7 Plus. मुझे पहले लगा था, मैं एक पहले वीडियो में बोला था कि मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन वो जो उनके कमर्शियल्स थे उसमें वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा था, लेकिन in actual when I see it I think they two are very similar. तो अगर थोड़ा अलग डिज़ाइन होता था तो बहुत अच्छा होता था। So that is third negative for me. चौथी बात जो मुझे अच्छी नहीं लगी, I am not too sure, I am okay with it, लेकिन अगर क्वाड एच डी या टू के डिस्प्ले होता था तो बहुत अच्छा होता था। वो फुल एच डी है, nineteen twenty by one zero eight zero है। uh, अगर two five six zero by one four four zero होता था तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता था। अभी भी अच्छी दिखती है स्क्रीन, कलर्स पंची हैं जैसे मैंने बोला कल आपको, uh, लेकिन क्वाड एच डी होना चाहिए था। They are touting to be the flagship killer, तो ये सब फ्लैगशिप फ़ोन्स जो अभी आ रहे हैं वो सब क्वाड एच डी में आ रहे हैं, तो OnePlus 5 ने वो एक करना चाहिए था। पांचवी बात, बैटरी बहुत इंपॉर्टेंट है। Three, three thousand three hundred M H battery. हाँ, उन्होंने सॉफ्टवेयर के बहुत सारे ऑप्टिमाइजेशंस किए हुए हैं और ये जो फ़ोन है वो चलता है पूरा दिन तक, and I think it will work for a whole day. लेकिन three thousand three hundred M H battery वो जो वन प्लस थ्री में है उससे भी कम आप दे देते हो। I don't think that is a good thing. मुझे ये भी पता है कि उनको फ़ोन स्लिम करना था और अगर फ़ोन स्लिम करना है तो बैटरी पे बहुत असर होता है क्योंकि बैटरीज आर थिक, मुझे ये समझ रहा है, बट 3300 से मैं थोड़ा I am, I am not too happy with it. तो वो एक पांचवी बात जो मुझे अच्छी नहीं लगी। छठी बात, और ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कैमरा का जो इंटरफेस है, इतना ज़्यादा उन्होंने कैमरे के बारे में बात किया है कि it is one of the best camera, लेकिन उनका जो इंटरफेस है it remains the same. I don't understand. मतलब वो जो पहले वन प्लस टू में है, वन प्लस थ्री या थ्री टी में है और अभी जो है सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो कैमरे के जो फीचर्स हैं या उन, उसका जो इंटरफेस है वो मुझे अच्छा नहीं लगा, तो ये एक नेगेटिव है। एक बात समझिए, मैं ये सब नेगेटिव्स क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप जब OnePlus 5 लेंगे, मेक एन इन्फॉर्म्ड डिसीजन। मैंने आपको पहले भी बोला है, मैंने बहुत ज़्यादा OnePlus 5 के बारे में पॉजिटिव्स बोला और ये सब बोलने के बाद भी शायद मैं खरीद लूँगा खुद के लिए, लेकिन मैं दो तीन बार तो ज़रूर सोचूंगा। मैं एम आई सिक्स के लिए रुकूंगा because it has a distinctive design, बहुत सुंदर फ़ोन दिखता है। तो शायद मैं OnePlus 5 से एम आई सिक्स पे भी शिफ्ट हो सकता हूँ, मैं कह नहीं सकता ये टाइम पे। Let me think over it, एक बार review यूनिट मेरे पास आएगा, एक दस दिन यूज़ करने के बाद फिर मैं डिसाइड करूँगा। और वैसे ही आप भी थोड़ा रुक जाइए मेरे हिसाब से OnePlus 5 खरीदने से पहले। और सबसे बड़ी बात, I am extremely dissatisfied with the price. Thirty three thousand and thirty eight thousand जो यूएस में प्राइसिंग है उससे कम से कम दो ढाई तीन हज़ार से ज़्यादा है जो सिक्स जी बी वर्जन है, और जो one twenty eight G B version है वो भी अबाउट दो ढाई तीन हज़ार से ज़्यादा है। मेरा एक्सपेक्टेशन था about thirty thirty one thousand and जो one twenty eight G B, one twenty eight G B होगा वो thirty five thirty six thousand. अगर आप eight G B one twenty eight G B के लिए थर्टी एट थाउजेंड खर्चा कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग सोचेंगे यार मैं वन, वन, आईफोन सेवन ही ले लूँ, आईफोन सेवन प्लस या आईफोन सेवन ही ले लूँ, अ, क्यों वन प्लस पे जाऊँ। बहुत सारे लोग ऐसा सोचेंगे और वो सही है। अगर आप चार पाँच हज़ार या आठ दस हज़ार डाल के आईफोन ले सकते हैं तो क्यों नहीं। तो ये है मेरे ओपिनियंस। अ, जैसे मैंने आपको कहा कि मैं रुकने वाला हूँ, मैं इमीडिएटली नहीं खरीदूंगा मेरे खुद के लिए, मैं थोड़ा यूज़ करूँगा उस फ़ोन को। हम एक दस पंद्रह दिन के बाद, अ, यूसेज करके उसके बाद में एक यूज़र review डालेंगे फुल, वो भी आप ज़रूर देखिएगा और उसके बाद में आप डिसाइड कीजिएगा कि अगर आपने OnePlus 5 खरीदना है या नहीं। अगर और भी आपको कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिएगा, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा हर सवाल का जवाब देने की। एंड फाइनली जैसे मैं हमेशा कहता हूं, अगर आप पहली बार आए हैं इधर तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, क्योंकि ज़्यादा लाइक्स ज़्यादा मोटिवेशन और भी अच्छे वीडियोस। तो अगले वक्त तक के लिए।